मैं मानर प्रायर आप दोगरू हिंदी एक वीडियो और दोस्ट सेज़ भूर कंदर हम दिखने वाले है कि इस तरह से आपनी आइफोन और iOS 11 और iOS 12 डिवाइस के उपर टाइप 2 Siri को एनेबल कर सकते हो दोस्तो इसको करने के लिए आपके जो iPhone ने इसको कोई भी jailbreak करने की जरू आपको iOS 11 और iOS 12 के अंदरी option मिल जाएदा है टाइप 2 Siri को एनेबल करने के लिए दोस्तो अगर आप नॉर्मली Siri को एनेबल करते हो तो कुछ इस तरह से आप भॉइस करके Siri को बता सकते हो ठीके सो ओके अगर आप Siri को एनेबल करना चाते हो तो यह आसर कर सकते हो ठीके कुछ इस तरह से दोस्तों Siri रिस्पॉंस दीता है और यहाप पर आपको बढ़ आता है पर दोस्तों यहाप पर कोई भॉइस का ओप्शन नहीं होता है तो इसलिए आपको अगर आप टाइप करके Siri से बात करना चाते हो तो यह वीडियो आप फालो कीजिए ठीके इसलिए डोस्तों iOS 11 iOS 12 के यंदर ही काम करेगा वैल जोल गläसे चलते है दोस्तो से दिंग्स का अंदर हो रोस्तों probability को पहले आपको ओपन करना होगा उसके बाद दोस्तों नीचे आपके यह पर जाना होगा जर्यर्ल के अंदर दोस्तों जर्ण के अंदर चाना होगा एकसेस के लिए CD के साथ आप बात करने के साथ साथ टाइब करके भी जान सकते हो CD से कोई भी चीज पूछ सकते हो यहाँ साथ अगर आप चाहो तो वाइस को भी एनेबल करके पूछ सकते हो अगर आप चाहो यहाँ से टाइब करके भी जान सकते हो और CD के साथ बात कर सकते हो ठीके, बहुत ही अधा अच्छे से काम करते है जो Type2CWD के साथ, अगर आप इसे OFF करना चाहते हो, यहाँ पर आपको फिर से दोहसदो Mu6ITY के अंदर जाना पड़ेगा, ठीके So, सेड़ीश के अंदर जाके यहाँ से दोस्तो lipsyncडरора के अंदर जाके बीटो को शेर करना और आमा जालने को सब्सक्राइब करके गंटी बाल आइकन को जरू सिदा बना धैंक यू फूर आज वीडियो, have a nice day